महराज जी को नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू महराजी महराजी इस पंचम काल में हम लोग इस हुंडा अपसर्वनी काल में हम लोगों ने जनम लिया है और हम लोगों का इतना बड़ा भाग है कि हम लोग इस पंचम काल में भी हमको आप जैसे गुरुओं का सानिद, देवसाज गुरु का सानिद मिला है, जैनकुल मिला है, मैं यह पूछना चाहता हूँ कि जो हमारा पूर्व जन्रहा होगा, उसमें हमने जो पाप किये हैं, और हम उनका प्रयाश्चित तो नहीं कर सकते हैं, पर तबश्या द्वारा उनका विनास कर सकते हैं, लेकिन जिन पापों का हमें पता है, प्रयाश्चित उसका होता है, ज्याद पापों का प्रयाश्चित होता है, अग्याद पापों का नास होता है, हम प्रयाश्चित के द्व तो अतीत के जो भी पाप हमारी आत्मा से जुड़े हैं हमें चाहिए कि हम तब साधिना करके या कर्म निर्जरा के जो भी हितु भूत साधन है जैसे आपने ये पूजा भक्ती की जैसे असंख्यात गुने कर्म की निर्जरा हुई ये आपके लिए बड़ा एक लाब हुआ तो ऐसी लाबकारी चीजों का हम लाब लेकर अपने जीवन में बदलाव ला सकते हैं परिवर्तन कर सकते हैं और रहा बरतमान में हमें अगर कोई अपराद इस्वरन में हैं ग्यात है तो गुरुवों के समक्ष जाकर उसका निवेदन करके बिधी पुरवक हम प्रायश्चित लेते हैं आत्मगलानी के साथ तो प्रायश्चित से हमारे पाप नष्ट हो जाते हैं प्रायश्चित सब्द की वित्वत्ति करते हुए कहा गया जिससे पाप का छेद हो जो पाप को छेट डाले उसका नाम है प्रायश्चित अपराद सुधन के एक बड़ी प्रिक्रिया है लेकिन अपराद बोध के बिना प्राइश्चित के वर लाम की चीज है प्राइश्चित हमारी एक साधना है इसे डंड नहीं समचना से